तो दोस्तों, सबको पता है कि चाइना अन्य देश के टेक्नोलॉजी को चुरा के हथियारों का डेवलपमेंट करता है, पर मुझे कभी नहीं लगा था कि चाइना इतना नीचे भी गिर सकता है। दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हाल ही के रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि किस तरीके से चाइना Ukraine के भी missile के टेक्नोलॉजी को चुरा लिया। बेसिकली अब तक चाइना के द्वारा रशिया, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस जैसे देशों के टेक्नोलॉजी को ही चुराया जा रहा था, पर चाइना जैसे देश कितने नीचे तक गिर सकता है, इसका एग्ज़ाम्पल हाल ही में चाइना के द्वारा ही दिया गया है। दोस्तों, कोई भी देश अपने से बड़े या अपने से टेक्नोलॉजिकल एडवांस देशों के ही हथियारों के टेक्नोलॉजी को चुराता है, पर चाइना अब अपने से कम डेवलप्ड या फिर अपने से कम टेक्नोलॉजिकल एडवांस देशों के भी टेक्नोलॉजी को चुराने में झिझक नहीं रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि चाइना के द्वारा Ukraine के कौन से missile के टेक्नोलॉजी को चुरा लिया गया और ये चाइना की तरफ से किया गया सबसे घटिया से घटिया तर हरकत क्यों है। तो डिटेल्स में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में यूरेशियन टाइम्स के एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि चाइना के तरफ से एक ऐसा नया missile को निर्माण किया गया जो परमाणु हथियारों से भी लैस हो सकता है और करीब करीब मार्क फाइव के रफ्तार से भी ट्रैवल कर सकता है। पर अगर यूरेशियन टाइम्स के इस रिपोर्ट को अच्छे से वेरीफाई किया जाए तो आपको पता चलेगा कि चाइना ने कुछ और नहीं बल्कि इस बार Ukraine के एक missile को Copy कर लिया। दोस्तों, Ukraine के कौन से missile को चाइना के द्वारा Copy किया गया और कैसे Copy किया गया, इसके बारे में जानने से पहले चलिए जानते हैं कि यूरेशियन टाइम्स में चाइना के ये नए missile को लेकर क्या महिमा मंडन किया गया है। दोस्तों, महिमा मंडन के शुरुआत में पोस्ट कोल्ड वॉर एरा का जिक्र करते हुए बताया गया है कि कोल्ड वॉर के बाद चाइना एक तरीके से दुनिया में एक बड़े मिलिट्री टेक्नोलॉजी के देश बन के उभर के आया, जहां पे चाइना के द्वारा बड़े नेवी का डेवलपमेंट किया गया। तो वहीं पे इस दरमियान चाइना के तरफ से missile टेक्नोलॉजी के ऊपर भी बेहतरीन रिसर्च किया गया। पर दोस्तों, हकीकत को अगर देखा जाए तो कोल्ड वॉर के समाप्ति के बाद चाइना के द्वारा जितना भी हथियारों का निर्माण किया गया है वो असल में सोवियत यूनियन से चुरा के बनाया हुआ हथियार है। पर हाल फिलहाल में चाइना के द्वारा सोवियत यूनियन के हथियारों को चूस के निगल जाने के बाद अमेरिकन और वेस्टर्न देशों के हथियारों को चूसा जा रहा है। रिपोर्ट में बताया गया है कि अगस्त महीने में एक खबर वायरल हुआ था कि चाइना की तरफ से एक हाइपरसोनिक missile का टेस्ट किया गया और 18 अक्टूबर के दिन चाइना के गवर्नमेंट के द्वारा इस खबर को डिनाई कर दिया गया है। अगस्त में फैला हुआ वायरल रिपोर्ट के मुताबिक चाइना के तरफ से एक न्यूक्लियर कैपेबल हाइपरसोनिक missile का डेवलपमेंट किया गया है जो कि 40 किलोमीटर के रेंज में मार्क फाइव मतलब हाइपरसोनिक रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। और साथ में यह भी दावा किया गया कि चाइना के इस तरीके के missile के बदौलत चाइना अब हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी में अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए आगे बढ़ चुका है। पर दोस्तों, इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि चाइना के तरफ से इस तरीके के बात को लेकर डिनायल मोड में काम किया जा रहा है। इसके भी पीछे दोस्तों कई सारे कारण हैं। बेसिकली 18 अक्टूबर के दिन चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन झाओ लुजियान के तरफ से एक ऑफिशियल बयान में बताया गया कि ये कोई missile नहीं बल्कि एक नया स्पेस व्हीकल का लॉन्च था। उनके बयान के मुताबिक ये एक रीयूजेबल टेक्नोलॉजी से लैस स्पेस या फिर रूट लाइन स्पेसक्राफ्ट था, जो कि चाइना के लिए स्पेसक्राफ्ट के कॉस्ट को रिड्यूस करेगा। इवन उनके तरफ़ से यह भी बताया गया कि ये जो स्पेसक्राफ्ट का टेस्ट है, ये सक्सेसफुल रहा और री एंट्री भी सक्सेसफुल हुआ, जबकि री एंट्री के दरमियान स्पेसक्राफ्ट के जो सपोर्ट इक्विपमेंट था, वो स्पेसक्राफ्ट से अलग हुआ और री एंट्री में ही जल के खाक हो गया। चाइना के मीडिया में भी चाइनीज़ गवर्नमेंट के इसी प्रोपागंडा को ही आगे बढ़ाया जा रहा है और इसमें सबसे आगे है ग्लोबल टाइम्स। पर दोस्तों, दुनिया में इसे लेके एक अलग तरह का व्यू है और यूरेशियन टाइम्स में भी इस व्यू का ज़िक्र किया गया। दोस्तों, यूएस के इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ़ से अगस्त महीने में घटे हुए इस घटना को बारीकी से देखा जा रहा है क्योंकि यूएस को शक है कि चाइना स्पेस व्हीकल के लॉन्च के बहाने पे कोई नया बैलिस्टिक मिसाइल या कोई नया खतरनाक हथियार का टेस्ट कर रहा है। वैसे तो वैसे तो परमाणु हथियारों से लैस बैलिस्टिक मिसाइलों के मामले में अमेरिका चाइना से काफ़ी आगे है, लेकिन चाइना जिस तरीके से एक के बाद एक डिफरेंट टाइप के हथियारों का निर्माण कर रहा है, उसे लेकर अमेरिका और अमेरिका के एलाई देशों के अंदर काफ़ी अधिक चिंता है। रिपोर्टों के मुताबिक अमेरिका के पास करीबन 4000 बैलिस्टिक मिसाइल परमाणु हथियारों से लैस है तो वहीं पे चाइना के पास करीबन 200 ऐसा हथियार है। पर चाइना के द्वारा बढ़ते हुए बैलिस्टिक मिसाइल और हाइपरसोनिक मिसाइलों के टेस्ट यूएस के चिंता का कारण बना हुआ है। पर दोस्तों, अगर ये यूएस के अकेले का रिपोर्ट होता तो हम मानते कि यूएस के तरफ़ से इसे लेके थोड़ा अधिक ही चिंता किया जा रहा है, लेकिन रिपोर्ट यूएस के बाहर से भी आ रहा है, जहाँ पे बताया जा रहा है कि अगस्त के महीने में चाइना असल में कोई स्पेस व्हीकल नहीं, बल्कि कोई नया मिसाइल का परीक्षण किया था। दोस्तों, इवन हाल ही के कुछ रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि चाइना ने इस बार असल में Ukraine के एक supersonic cruise missile को Copy किया है। चाइना के चाइना के Guangdong Hongda Blasting Co Ltd के द्वारा हाल ही में ही H D one A missile को दुनिया के सामने लाया गया, जिसे Ukraine के तरफ़ से निर्माण किया हुआ Bliskavka supersonic cruise missile से काफ़ी हद तक मिलता जुलता मिसाइल के रूप में ही देखा जा रहा है। दोस्तों, बेसिकली माना जा रहा है कि अगस्त महीने में संभावित चाइना के द्वारा इसी मिसाइल का ही परीक्षण किया गया था। दोस्तों, मिसाइल को कंपनी के तरफ़ से सबसे पहले Zhuhai 2021 एग्जीबिशन मतलब Airshow के दरमियान दुनिया के सामने लाया गया था। ये काफ़ी हद तक Ukraine के Bliskavka Lightning supersonic missile के साथ मैच कर रहा है और इसे आसानी से कोई देख के भी कह सकता है। और Ukraine के जो Bliskavka missile है, ये सोवियत यूनियन के जमाने में निर्माण किया हुआ कोई मिसाइल नहीं जो Ukraine के द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है, बल्कि ये एक ऐसा मिसाइल है जो सोवियत यूनियन से टूटने के बाद Ukraine ने निर्माण किया है। बताया जाता है कि इस मिसाइल का निर्माणकर्ता Ukraine के Yuzhnoye कंपनी है। चाइना के मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एच डी वन मिसाइलों को जमीनी और समुद्री दोनों टारगेटों को ही ध्वस्त करने के लिए बनाया गया है और इस मिसाइल के द्वारा precision strike और fire support के साथ साथ coastal defence channel blockade जैसे मिशनों को भी अंजाम दिया जा सकेगा। जबकि इसके अलावा चाइनीज़ मीडिया का ये भी कहना है कि मिसाइल का इस्तेमाल करके वेल प्रोटेक्टेड टारगेट जैसे कि communication command centre, military base, military infrastructure और एनिमी के नेवल शिप को भी तबाह किया जा सकेगा। चाइनीज़ मीडिया रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि H D one A missile complex में मिसाइलों के अलावा launch system और उसके इंटीग्रेटेड support system भी है।
दोस्तों, Ukraine के missile के जैसे ही इन मिसाइलों में भी जो एयर इनटेक है ये missile के दोनों तरफ है और दोनों मिसाइलों के डिजाइन काफी सिमिलर है, जबकि दोनों के अंदर डिफरेंसेस काफी कम है। दोस्तों, मिसाइलों के एयर इनटेक को देखते हुए एक्सपर्टों का मानना है कि इसमें चाइना के तरफ से रैम जेट का इस्तेमाल किया गया होगा। दोस्तों, Bliskavka missile को सबसे पहले Ukraine के द्वारा साल 2019 में Ukraine में आयोजित आर्म्स एंड सिक्योरिटी एग्जीबिशन के दरमियान Ukraine के राजधानी कीव में प्रदर्शित किया गया था। और दोस्तों, हैरान करने का बात यह है कि जिस missile को जस्ट दो साल पहले तैयार किया गया, चाइना जैसे देश उसे दो साल के अंदर ही Copy कर लिया और वो भी कोरोना जैसे महामारी के दो साल के भीतर। ऐसे में तो संदेह ये भी है कि कोई भी देश अगर कोई बेहतरीन हथियार बनाता है तो चाइना तुरंत ही उसे Copy करके उस देश से पहले ही एक्सपोर्ट मार्केट में उतार देगा। दोस्तों, चाइना ये रणनीति कई सालों से अपना रहा है और अब तक चाइना के द्वारा इस रणनीति का इस्तेमाल करके रशिया के इकोनॉमी और मिलिट्री इकोनॉमी के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रहार किया गया। रशिया के मिलिट्री इकोनॉमी को चाइना ने बीते 20 साल में इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया है कि रशिया के बीते 20 सालों में हथियारों के एक्सपोर्ट गिरते गिरते इतना नीचे गिर चुका है कि रशिया के सामने फिलहाल कुछ गिने चुने ही ऐसे देश बचा हुआ है जो उससे हथियारों को खरीद रहा है। यूक्रेनियन मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक Bliskavka missile असल में हवाई जहाजों से कैरी करने के लिए निर्माण किया गया है और इन मिसाइलों को Ukraine के बेड़े के सुखोई 27 या सुखोई 24 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा कैरी किया जा सकता है और इन मिसाइलों को Ukraine के तरफ से हाईली फोर्टिफाइड टारगेटों को ध्वस्त करने के लिए निर्माण किया गया है और इसमें आर्मर पियर्सिंग और एक्सप्लोसिव वॉरहेड का इस्तेमाल किया गया है, जबकि missile का अधिकतम रफ्तार 2000 से 2500 किलोमीटर पर आवर है। दोस्तों, ये पहला कोई हथियार नहीं जो चाइना के द्वारा Copy किया गया है, बल्कि इससे पहले भी कई तरीके के चाइनीज ऐसे हथियार है जो चाइना ने अन्य देशों से Copy किया है। एग्जाम्पल के रूप में अगर बताया जाए तो चाइना के जो वाई ट्वेंटी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है वो असल में अमेरिका के सी सेवनटीन का Copy है। जी ट्वेंटी हेलीकॉप्टर अमेरिका के US sixty Black Hawk helicopter का Copy है और चाइना के टाइप जीरो फाइव टू डिस्ट्रॉयर असल में अमेरिकी अर्ली वर्क क्लास के डिस्ट्रॉयर का Copy है। Chinese aircraft J eleven Sukhoi twenty seven के और जे सिक्सटीन सुखोई थर्टी के Copy है, जबकि जो एफ सी थर्टी वन है ये एफ थर्टी फाइव का Copy है और चाइना के aircraft carrier Russian aircraft carrier के डिटो Copy है। दूसरी तरफ चाइना के टैंकों को भी देखा जाए तो ये ज्यादातर टी सेवेंटी टू और टी नाइनटी टैंकों को Copy करके ही निर्माण किया गया है और चाइना के पुराने टैंक भी Russian T fifty five, T sixty two जैसे टैंकों के Copy के बेस पे ही निर्माण हुआ है। चाइना के सबसे अधिक मात्रा में एक्सपोर्ट किया गया एयरक्राफ्ट मतलब जे सेवन भी मिग ट्वेंटी वन के Copy है, जबकि चाइना के एवैक्स से लेके छोटे आकार के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और असॉल्ट राइफल से लेके आर्टिलरी तक रशिया और अन्य देशों के हथियारों के Copy है। कुल मिला के दोस्तों, अब तक तो चाइना के द्वारा चाइना से अधिक ताकतवर या चाइना से बड़े देश या टेक्नोलॉजिकल एडवांस देशों के ही हथियारों को Copy किया जा रहा था, लेकिन अब चाइना इतना गिरा हुआ हरकतों में आ गया है कि Ukraine जैसे देशों का भी हथियारों का Copy कर रहा है। दोस्तों, यहाँ पे मेरा कहने का कतई मतलब नहीं है कि Ukraine कोई छोटा देश या टेक्नोलॉजिकल एडवांस देश नहीं, बल्कि यहाँ पे Ukraine के टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट को देखा जाए तो एक तरीके से कहा जा सकता है कि Ukraine टेक्नोलॉजी के मामले में चाइना से पीछे है।
खास करके चाइना के कॉपी करने के टेक्नोलॉजी से। दूसरी तरफ इकोनॉमिकल लिहाज में या फिर कहे तो हाल ही के सिचुएशन को देखते हुए Ukraine को चाइना जैसे देशों के साथ कंपेयर करना सही नहीं होगा और Ukraine फिलहाल एक ऐसा देश है जो हथियारों को बड़े मात्रा में अन्य देशों से परचेस कर रहा है। ऐसे में चाइना जैसे देश अगर Ukraine के हथियारों को कॉपी कर रहा है तो ये भी कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले सालों में चाइना बांग्लादेश, नेपाल, भूटान जैसे देशों के हथियारों को भी कॉपी करना शुरू कर दे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।